हेलो दोस्तों, हमारे चैनल study ROOF EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में वैज्ञानिकों में मतभेद है, परंतु तापमान, दबाव, घनत्व एवं भूकंपीय तरंगों के आधार पर प्राप्त प्रमाणों को आधार बनाकर पृथ्वी की आंतरिक संरचना को मूल रूप से तीन भागों में बांटा गया है। इसकी जो पहली परत होती है उसे भूपर्पटी या फिर क्रस्ट कहा जाता है। दूसरी परत को आवरण या फिर मेंटल कहा जाता है। तीसरी जो कि आंतरिक परत होती है उसे केंद्रीय भाग, धात्विक क्रोड या गुरुमंडल कहा जाता है। यह कठोर धातु लोहा और निकिल से बनी होती है, इस कारण इसे धात्विक क्रोड कहा जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम भूपर्पटी क्रस्ट के बारे में पढ़ते हैं। तो पहली परत होती है भूपर्पटी या फिर क्रस्ट, जो कि पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग होता है। इस परत में मुख्यतः ग्रेनाइट चट्टानों की प्रधानता होती है। इस क्षेत्र का निर्माण सिलिकॉन और एल्युमिना से होता है, इस कारण इस क्षेत्र को सियोल कहा जाता है। सियोल दो शब्द सिलिकॉन और एल्युमिना से बना है। यहाँ पर एस आई का मतलब होता है सिलिकॉन और ए एल का मतलब होता है एल्युमिना। इन दोनों को मिलाकर इसे सियोल कहा जाता है। इसके माध्यम से आप याद रख सकते हैं कि एस आई का मतलब होता है सिलिकॉन और ए एल का मतलब होता है एल्युमिना। इस परत को लिथोस्फीयर कहा जाता है। परीक्षा की दृष्टि से यह महत्वपूर्ण है कि भूपर्पटी या फिर क्रस्ट को लिथोस्फीयर कहा जाता है। यह हमारी पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग होता है और इसमें मुख्यतः ग्रेनाइट चट्टानों की प्रधानता होती है। इसका निर्माण सिलिकॉन और एल्युमिना से होता है, इस कारण इसे सियोल कहा जाता है। अगली परत होती है आवरण, जिसे मेंटल कहा जाता है। यह भूपर्पटी के नीचे की परत होती है। इस परत में बेसाल्टी चट्टानों की प्रधानता होती है। इस परत को पायरोस्फीयर या फिर मिश्रित मंडल कहा जाता है। इसमें मूल रूप से सिलिका और मैग्नीशियम की प्रधानता होती है। इसका निर्माण सिलिका और मैग्नीशियम से होता है, इस कारण इसे सीमा कहा जाता है। यहाँ पर एस आई का मतलब सिलिका होती है, जबकि एम ए का मतलब मैग्नीशियम होती है। तो इन दोनों से मिलकर इस परत का निर्माण हुआ है। भूपर्पटी और मेटल के मध्य की सीमा क्षेत्र को मोहसिविक डिसकंटिन्यूटी कहा जाता है। परीक्षा की दृष्टि से यह महत्वपूर्ण है कि भूपर्पटी और मेंटल के बीच का जो सीमा क्षेत्र है उसे मोहसिविक डिसकंटिन्यूटी कहा जाता है। अगर हम भूपटल में पाए जाने वाले तत्वों की बात करें तो सबसे अधिक ऑक्सीजन छियालीस दशमलव आठ जीरो प्रतिशत पाया जाता है, जबकि दूसरा सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है सिलिकॉन, जो कि सत्ताईस दशमलव सात दो प्रतिशत है।
तीसरे स्थान पर एल्युमिनियम आठ दशमलव एक तीन प्रतिशत पाया जाता है। परीक्षा की दृष्टि से यह महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा कि भूपटल में सबसे अधिक ऑक्सीजन पाया जाता है छियालीस दशमलव आठ जीरो प्रतिशत। दूसरे स्थान पर है सिलिकॉन जो कि सत्ताईस दशमलव सात दो प्रतिशत है, जबकि तीसरे स्थान पर है एल्युमिनियम आठ दशमलव एक तीन प्रतिशत। इसके मध्य के भाग को क्रोड कहा जाता है। इस भाग का निर्माण सीमा से हुआ है। सीमा का अर्थ होता है सिलिका और मैग्नीशियम, इस कारण इसे सीमा कहा जाता है। और इस परत में बेसाल्टीय चट्टानों की प्रधानता होती है। बेसाल्टीय चट्टानों का सर्वाधिक योगदान होता है। इस परत को पायरोस्फीयर या फिर मिश्रित मंडल कहा जाता है। अगली परत हम देखते हैं जो कि पृथ्वी का आंतरिक भाग होता है। इस कारण इसे केंद्रीय भाग, धात्विक क्रोड या गुरुमंडल कहा जाता है। यह पृथ्वी का सबसे आंतरिक भाग होता है जो कि कठोर धातु निकिल और लोहे से बना होता है। इसका घनत्व सर्वाधिक ग्यारह होती है और यह पृथ्वी के केंद्रीय भाग में संभवतः द्रव और प्लास्टिक अवस्था में होती है। अगर हम पृथ्वी के कुल आयतन की तुलना में केंद्रीय भाग के आयतन की बात करें तो लगभग सोलह प्रतिशत स्थान को यह घेरे हुए है। इस मंडल को बैरी स्फीयर कहा जाता है। परीक्षा की दृष्टि से याद रखिएगा कि केंद्रीय भाग धात्विक क्रोड या गुरुमंडल को बैरी स्फीयर कहा जाता है। इसका आयतन पृथ्वी के कुल आयतन का सोलह प्रतिशत है। इसके मध्य में पाया जाने वाला निकिल और लोहा द्रव और प्लास्टिक अवस्था में पाया जाता है और यह हमारी पृथ्वी का सबसे आंतरिक भाग है। इसका घनत्व सर्वाधिक ग्यारह होता है। ये थी पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में सभी महत्वपूर्ण तथ्य जो परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।